Hello everyone, welcome to Paramedical Concept. In today's video, we're going to discuss the multiple paramedical post advertised by ECHS headquarters Secunderabad. So आज के इस वीडियो में हम लोग डिस्कस करेंगे जो ECHS का सिकंदराबाद हेडक्वार्टर में जो multiple post आई है Paramedical और एलाइड कैटेगरी के बारे में, उसका डिटेल्स के बारे में हम लोग डिस्कस करेंगे। पहले तो कौन से कौन से पोस्ट आई है, लास्ट से हम लोग फास्ट में जाएंगे। पहले तो पहले का आप जैसा पोस्ट देख पा रहे होंगे, पहले का पोस्ट है Pharmacist। Pharmacist के लिए कौन सा कैंडिडेट eligible होगा? बी फार्मेसी और D pharm candidate are eligible to fill the form in pharmacist. So pharmacist के लिए जो जो लोग कैंडिडेट अप्लाई करेगा तो उसका बेसिक Qualification होगा बी बी फार्म और डी फार्म। बी फार्म में क्या होना चाहिए? B pharm B pharm candidates और डिप्लोमा कैंडिडेट्स का क्लास टेन प्लस टू में physics, chemistry, bio, P C B रहना चाहिए। इसका सैलरी कितना रहेगा? इसका सैलरी रहेगा अट्ठाईस हज़ार एक सौ। इसमें टोटल कुल पोस्ट कितना है? पोस्ट है बारह। और इसका इंटरव्यू का डेट की कब है? डेट है बारह दस दिसंबर दो हज़ार बाईस। Next nursing assistant. Nursing assistant में आ, कौन सा कौन सा कैंडिडेट eligible है? डिप्लोमा जो बोलते हैं जेएनएम Nursing, जेएनएम जो कैंडिडेट है वो eligible है, बीएससी Nursing भी eligible है। इसका भी सैलरी रहने वाला है अट्ठाईस हज़ार एक सौ। इसमें एक ही पोस्ट रहने वाला है। नेक्स्ट पोस्ट है फिजियोथेरापिस्ट। फिजियोथेरापिस्ट का इंटरव्यू कब होगा? फिजियोथेरापिस्ट का इंटरव्यू होगा नौ तारीख। फिजियोथेरापिस्ट में आ, क्या लगेगा? Essential Qualification diploma class one physiotherapist. Next post है Lab Assistant। Lab Assistant के पहले तो जान लेते हैं Lab Assistant का आ, कब इंटरव्यू होगा। नौ तारीख को इंटरव्यू होगा। Lab Assistant के लिए बेसिक Qualification क्या लगेगा? Lab Assistant के लिए बेसिक Qualification लगेगा डीएमएलटी और lab tech course. Next lab technician. Lab technician के लिए सैलरी कितना रहेगा? बीएससी मेडिकल Lab tech और ten plus two science with diploma in MLT. इसका भी इंटरव्यू होगा नौ तारीख को। नेक्स्ट है डेंटल हाइजीनिस्ट। डेंटल हाइजीनिस्ट में सैलरी कितना होगा? अट्ठाईस हज़ार एक सौ। इसमें कुल चार पोस्ट है। डेंटल हाइजीनिस्ट का एग्ज़ाम का कब होगा? आठ तारीख एग्ज़ाम होगा। आ, और एक बात मैं बोलना भूल गया, Lab tech का एक एग्ज़ाम होगा नौ तारीख को इंटरव्यू होगा। Lab tech में कुल छः पोस्ट है। नेक्स्ट है डेंटल ऑफिसर। डेंटल ऑफिसर जैसे कि हम लोग बीडीएस बोलते हैं, बीडीएस का सैलरी कितना रहेगा? Seventy five thousand. Total five vacancy है। एमडीएस जो है उधर में, उधर का आ, उन लोग का एग्ज़ाम होगा सात तारीख को, और जो बी डी एस है इस उन लोग का इंटरव्यू होगा छः तारीख को। नेक्स्ट है medical officer. Medical officer M B B S basic salary होगा सेवेंटी फाइव थाउजेंड। वैकेंसी कितना रहेगा? वैकेंसी फिफ्टीन, और इसका इन, इन लोग का इंटरव्यू होगा छः तारीख को। नेक्स्ट है medical specialist, medical specialist M D और M S in general medicine, एक लाख सैलरी होगा, इसका वैकेंसी रहेगा चार, डेट ऑफ इंटरव्यू रहेगा पाँच तारीख। Next O I C polyclinic graduate in reserve retired defence official के लिए ये पोस्ट है, इसमें कुल तीन वैकेंसी है और इसका डेट ऑफ इंटरव्यू रहेगा पाँच तारीख। नेक्स्ट बेसिकली ये जो पोस्ट है ये क्या परमानेंट पोस्ट नहीं, ये परमानेंट नहीं है, ये कॉन्ट्रैक्चुअल पोस्ट है, बट जो जो कैंडिडेट ये इधर में ज्वाइन करेंगे इन लोग को क्या है एक्सटेंशन मिलेगा। आ, इधर के में जो आ, इसके लिए कैसे अप्लाई करना पड़ेगा? अप्लाई करने के लिए ECHS का ऑफिशियल वेबसाइट में, ऑफिशियल वेबसाइट में जाना पड़ेगा। ऑफिशियल वेबसाइट में जाके फॉर्म डाउनलोड करना पड़ेगा और ऑफिशियल वेबसाइट में ही टर्म एंड कंडीशन क्या रहेगा वो कैंडिडेट डाउनलोड कर सकते हैं और डाउनलोड करके पढ़ सकते हैं। नेक्स्ट, जैसे कि आप लोग देख पा रहे होंगे इसके लिए जो कॉन्टैक्ट नंबर दिया हुआ है seven three eight two three six one five seven four, या इधर में आप लोग कॉन्टैक्ट करके आ, इस पोस्ट के बारे में और कुछ इन्फॉर्मेशन जान सकते हो। सबमिशन कहाँ करना पड़ेगा? सबमिशन करना पड़ेगा station headquarter E C H S cell Bison U R S complex Nag Mandir Trimul Gheri post Secunderabad five triple zero one five Telangana state. Last date कब रहेगा? इसका लास्ट डेट रहेगा नाइनटीन नवंबर। बट इधर में क्या करना पड़ेगा, कैंडिडेट को सब फॉर्म डाउनलोड करके सब फॉर्म के साथ सब कुछ अटैच करके इधर में पोस्ट करना पड़ेगा। इधर का ईमेल आईडी क्या है? ईमेल आईडी है E C H S headquarter Secunderabad at the rate Gmail dot com. Next, जो जो कैंडिडेट अपना डॉक्यूमेंट अटैच करके भेजेंगे उसके बाद उन उन लोग को कॉल किया या मेल किया जाएगा। जो जो कैंडिडेट शॉर्ट लिस्ट हो गए, शॉर्ट लिस्ट कैंडिडेट इंटरव्यू देंगे। इसमें एक चीज़ है, अगर आप जाते हैं और एक सर्विसमैन जाते हैं ऐसे एक ही पोस्ट के लिए, तो एक सर्विसमैन जो रहेगा डिफेंस या कोई आर्मी पोस्ट में काम कर चुका है उसको ज़्यादा प्रेफरेंस मिलेगा। So this is all about multiple paramedical post at ECHS headquarters Secunderabad. Uh, if you like our video, please like and subscribe our channel. आपको अगर हम लोग का वीडियो पसंद आया प्लीज़ हम लोग का चैनल को लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए। Thank you for watching.